नमस्कार नहीं welcome you all StudyIQ. मैं हूं Prashant Dhawan. Now recently आपने इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल्स देखे होंगे, नहीं देखे तो मैं आपको दिखा देता हूं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। ग्लोबल मीडिया, इंडियन मीडिया, हर जगह इस पर बात की जा रही है कि इंडिया का स्टांस चार साल बाद भी नहीं बदला। इंडिया ने कैटेगोरिकली ये कहा है चाइना को कि जब तक बॉर्डर पे पीस नहीं होगा, unless there is peace on the border, India rejects China's call to resume passenger flights even after four years. चार साल बाद भी जो भी चाइना की रिक्वेस्ट, जो भी चाइना का प्रेशर है कि वापस डायरेक्ट फ्लाइट स्टार्ट कर दो, इंडिया इसको रिजेक्ट कर रहा है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ इस टॉपिक को बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाइड तरीके से समझते हैं कि चार साल पहले क्या हुआ था और इंडिया की जो आज के समय पॉलिसी है ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है और पूरी दुनिया को इससे क्या एग्जाम्पल मिलता है। नाउ यहाँ पे आपके सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ग्राफ है। आप देख पाओगे साल 2020 के आसपास और उसके पहले आप अगर जाओगे तो इंडिया और चाइना के बीच में बहुत सारी फ्लाइट्स थी। कई इंडियन स्टूडेंट्स थे वो चाइना में जाकर पढ़ना पसंद करते थे, कई इंडियन बिजनेसमैन थे वो देख रहे थे कि चाइना में कैसे निवेश कर सकते हैं, चाइना से कैसे और ज़्यादा चीज़ें इंपोर्ट करके भारत में ला सकते हैं। इसके लिए ऑब्वियसली अगर आप कंट्री को विजिट करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा एडवांटेज मिलता है। बहुत सारी फ्लाइट्स इंडिया चाइना के बीच में थी, मगर फिर कोविड आ जाता है। कोविड की वजह से सबसे पहले दुनिया के कई कंट्रीज इंक्लूडिंग इंडिया ने एक काम ये किया, चाइना से सारी इंटरनेशनल फ्लाइट्स कट कर दी, क्योंकि जो भी कोविड के केसेस थे ये चाइना से ही आ रहे थे इनिशियली। उसके बाद तो आपको याद होगा पूरा इंटरनेशनल फ्लाइट सिस्टम ही कुछ समय के लिए बिल्कुल बंद हो गया था और कंट्रीज ने फिर बहुत कॉशियसली, बहुत ज़्यादा डर डर के कोविड से बचकर धीरे धीरे इंटरनेशनल फ्लाइट्स वापस रिज्यूम करी। मगर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात यह है, इस सब के बीच में इंडिया चाइना के बीच के जो रिलेशंस है बॉर्डर पे, ये बहुत ज़्यादा खराब हो गए। चाइना ने इंडिया के अगेंस्ट अग्रेशन करने की कोशिश करी, गलवान इंसिडेंट हुआ, चाइना ने अपनी बहुत सारी मिलिट्री डिप्लॉय कर दी इंडिया की बॉर्डर पे और इस सब की वजह से इंडिया ने कभी भी डायरेक्ट फ्लाइट्स रेज्यूम नहीं करी चाइना के साथ। 2021 से लेकर अब तक आप अगर देखो कोई भी डायरेक्ट फ्लाइट आपको इंडिया से नहीं मिलेगी टू चाइना। और अगर यहाँ पे आपका सवाल यह है तो क्या इसका मतलब यह है कि इंडियंस और चाइनीज एक दूसरे के कंट्री में जा नहीं सकते? क्योंकि ट्रैवल तो अभी भी होता है, हम देखते हैं यूट्यूब पे कई व्लॉगर्स होते हैं वो चाइना दिखा रहे होते हैं, जाते हैं इंडियंस वहाँ पे, ये सब कैसे होता है फिर? देखो अभी भी जो भी थोड़ा बहुत अभी ट्रैवल हो रहा है बिटवीन इंडिया एंड चाइना, ये हो रहा है हांगकांग के थ्रू। हांगकांग को काफ़ी बार इंटरनेशनल फ्लाइट सिस्टम में एक अलग ही लोकेशन माना जाता है, इवन दो चाइना कहता है कि हांगकांग उनका पार्ट है। तो इंडिया से कोई फ्लाइट अगर जा रही है बीजिंग में तो सीधा दिल्ली से बीजिंग नहीं जाती। दिल्ली से बीजिंग अगर डायरेक्टली जाए तो फ्लाइट का टाइम होगा छः घंटे के आसपास। अभी फ्लाइट पहले जाती है हांगकांग में, उसके बाद जाती है बीजिंग में, जिसकी वजह से जो टोटल फ्लाइट का टाइम है ये दस बारह घंटे भी चला जाता है। और अगर यहाँ पे आप सवाल ये पूछ रहे हैं कि मगर चाइना क्यों चाहेगा कि इंडिया के साथ डायरेक्ट फ्लाइट्स वापस स्टार्ट हो जाए, ये लॉजिक समझ नहीं आया। चाइना भी हमसे रूठा हुआ नहीं है, नहीं देखिए चाइना बहुत ज़्यादा एक प्रैक्टिकल कंट्री है। ये लोग अपने गोल्स, अपने ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं। और याद रखिएगा, मैंने आपको काफ़ी टाइम पहले एक वीडियो में बताया था कि चाइना एक बॉइलिंग फ्रॉग स्ट्रेटजी के हिसाब से काम कर रहा है। चाइना अपनी तरफ से अग्रेशन करेगा और उसके बाद एक्ट करेगा जैसे कुछ हुआ ही नहीं है, एवरीथिंग इज नॉर्मल। यही है बॉइलिंग फ्रॉग स्ट्रेटजी कि मेंढक को उबलते हुए पानी में आप डाल दो और आसपास वातावरण ऐसे रखो कि सब कुछ नॉर्मल है, कुछ चेंज ही नहीं हुआ है। और अगर चाइना के पर्सपेक्टिव से अगर हम देखें तो इन्हें इंडिया से डायरेक्ट फ्लाइट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंडिया से बहुत सारे टूरिस्ट्स ये जा सकते हैं चाइना में। और ये बात सिर्फ मैं नहीं कह रहा, आप अगर फॉरेन मीडिया भी देखोगे ना तो उन्होंने भी यही बात लिखी है अपने आर्टिकल्स में कि कोविड के टाइम से लेकर अब तक चाइना की जो टूरिज्म मार्केट है ये वापस रिकवर नहीं कर पाई। और यहाँ पे आप देख पाएंगे बीबीसी का आर्टिकल, चाइना में जो डोमेस्टिक टूरिज्म है ये तो बढ़ रहा है, मतलब बीजिंग का आदमी जा रहा है वुहान में, वुहान का आदमी जा रहा है शंघाई में, अंदर जो इनका इंटरनल टूरिज्म है ये बढ़ रहा है, मगर फॉरेनर्स अभी भी चाइना नहीं जा रहे, जिसकी वजह से चाइना की टूरिज्म इंडस्ट्री को नुकसान हो रहा है। नाउ इस नुकसान की भरपाई करने का एक बहुत ही अच्छा तरीका चाइना को यह पता है, इंडियंस को ले आओ। देखिए, मैं ये कहूँगा इंडियंस में धीरे-धीरे अब अवेयरनेस जाग रही है जियोपॉलिटिक्स के बारे में। रिसेंट मालदीव्स के केस में हमने देखा कि जब मालदीव्स ने इंडिया के अगेंस्ट काफ़ी स्टेटमेंट्स दी, मालदीव्स का जो टूरिज्म था फ्रॉम इंडिया, इसमें एक मैसिव फॉल आया, मगर उतना फॉल नहीं आया कि लगे कि पूरा इंडिया एक हो चुका है, सब लोगों ने बात समझ ली है। तो आज भी मैं कहूँगा अगर डायरेक्ट फ्लाइट्स ओपन हो जाती है चाइना के साथ हमारी, कई इंडियंस हैं वो बाकी जियोपॉलिटिकल रियलिटी वगैरह सब कुछ भूल भाल के एक बार को चाइना घूमने के लिए चले जाएंगे। तो हम लोग ऑब्वियसली ये नहीं चाहेंगे कि चाइना की जो टूरिज्म इंडस्ट्री है ये वापस रिवाइव हो जाए और चाइना की बॉइलिंग फ्रॉग स्ट्रेटजी काम कर जाए। देखो, चाइना की जो बॉइलिंग फ्रॉग स्ट्रेटजी है तभी काम करेगी अगर हम भी ये बात एक्सेप्ट कर लेंगे कि जो गलवान में हुआ ये नॉर्मल है, जो चाइना बॉर्डर पे कर रहा है ये नॉर्मल है। हमें चाइना को कॉन्स्टेंटली बताना होगा जब तक बॉर्डर पे पीस नहीं होगा, until there is peace on the border, चीजें नॉर्मली इंडिया चाइना के बीच में रीस्टार्ट नहीं होगी, चाइना की इन्वेस्टमेंट्स इंडिया में नहीं आएंगी, things will not be normal. और यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूंगा, मुझे इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा एक प्राइड फील होती है कि मैं इंडिया का सिटीजन हूँ, एक ऐसे कंट्री का सिटीजन जो एटलीस्ट अपने सिद्धांतों को लेकर कुछ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता। ऑस्ट्रेलिया का केस मैं आपको बताऊं, मैं काफ़ी बार कह चुका हूँ, क्वाड कंट्रीज में अगर सबसे एक कमज़ोर देश है वो है Australia. Military point of view से नहीं, वैसे ही इनकी नीति पॉलिसी कहीं भी डगमगा जाती है। रिसेंटली क्या हुआ, चाइना के प्रीमियर ये गए ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलियंस को कहा कि come visit China, free visa दे दिया। इनको कहा कि वीज़ा फ्री एंट्री आपकी चाइना में, और बहुत सारी फ्लाइट शुरू कर दी ऑस्ट्रेलिया चाइना के बीच में।
ऑस्ट्रेलिया खुश। और इस पर आप देखोगे रिसेंटली ही कुछ ही दिनों पहले ऐसे आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं कि चाइना बिल्कुल ऑस्ट्रेलिया को वू कर रहा है, उसको आकर्षित कर रहा है। ये एक अटेम्प्ट है ताकि क्वाड की कोऑपरेशन और ज़्यादा कमज़ोर हो जाए, क्योंकि as I said earlier Quad का सबसे वीकेस्ट लिंक अगर कोई देश है तो वो है ऑस्ट्रेलिया। एटलीस्ट मैं कहूँगा जब तक इनकी जो ऑकस सबमरीन्स हैं, न्यूक्लियर सबमरीन्स, वो बनती नहीं है, तब तक ऑस्ट्रेलिया एक वीक कंट्री ही मानूंगा मैं। इनकी आप कह लीजिए एक प्रॉपर स्ट्रैटेजी नहीं है रिगार्डिंग चाइना। इंडिया ने आप अगर देखो तो एक बहुत अच्छा डिसीजन लिया है डायरेक्ट फ्लाइट्स रिज्यूम ना करके। और यहाँ पे मैं आपसे जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन, क्या आपके हिसाब से जो इंडिया की रणनीति है ये ठीक है, या फिर आप मानते हैं एक टाइम पे आके देखिए आगे बढ़ना होगा, चार साल हो गए, जो बीत गया सो बीत गया, चाइना के साथ वापस रीस्टार्ट करनी चाहिए? लिखेगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में आपका व्यू पॉइंट क्या है जो इंडिया कर रहा है आज के समय, इज इट राइट, या फिर जो स्ट्रैटेजी है इसमें चेंज होना चाहिए। I want to know your opinion, mention it in the comment section below. और फाइनली आपसे पूछूंगा एक बहुत ही interesting MCQ, international yoga day है आज, मोदी जी देश के प्राइम मिनिस्टर ये जम्मू कश्मीर में इंटरनेशनल योगा डे कर रहे हैं ऑब्जर्व। आपको बताना है कि इस डे का थीम क्या है इस साल 2024 इंटरनेशनल योगा डे का थीम क्या है। ये है आपकी options, yoga for world peace, yoga for self and society, yoga for economy या फिर yoga for Asia. Comment section में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी, एक क्लासिक कोट है, आपने हो सकता है कि काफी बार देखी भी हो, you can't build a long term future on short term thinking. कुछ महीनों का सोच के कि मैं ये करूंगा, आप कई सालों की प्लानिंग नहीं कर सकते। कई स्टूडेंट्स हैं जो कई सालों की प्लानिंग करना चाहते हैं कि आने वाले दो से तीन साल में इस एग्जाम को मैं अटेम्प्ट दूंगा, ये मेरी स्ट्रैटेजी होगी, इस तरीके से मैं सक्सेसफुल बनूंगा। वेल, उनके लिए StudyIQ लेके आया है StudyIQ long term UPSC batch. ये बैच बनाया गया है स्पेसिफिकली उन स्टूडेंट्स के लिए जो अभी कॉलेज में है, जिनके पास अभी टाइम है, वो चाहते हैं आराम से आने वाले दो साल में, दो ढाई साल में एक प्रॉपर अटेम्प्ट दे यूपीएससी का, प्रॉपर प्रेपरेशन के साथ वो अपना पहला अटेम्प्ट देना चाहते हैं। तो long term batch is for you. तो आपको सिंपली क्या करना है, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा लॉन्ग टर्म बैच का, जो शुरू हो रहा है बाय the way twenty fourth June से। जी हाँ, ट्वेंटी फोर्थ जून से ये बैच बिल्कुल फ्रॉम चैप्टर वन स्टार्ट होगा, पूरा syllabus from the beginning start हो जाएगा और आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं तीस जून तक। तीस जून के बाद एनरोलमेंट यहां पर खत्म हो जाएगी। और ये जो लॉन्ग टर्म बैच है ये स्पेशल इसलिए है क्योंकि वैलिडिटी आपको यहां पर मिलती है एक्स्ट्रा लार्ज, छत्तीस महीने की यहां पे आपको मिलती है वैलिडिटी, जहां पे आपको लाइव क्लासेस मिलेगी, one to one mentorship, prelims test series obviously आपके लिए फ्री है ही, आंसर राइटिंग प्रोग्राम आपको मिलेगा। और जैसे ही आपका प्रीलिम्स क्लियर होता है, मेंस एग्जाम के लिए StudyIQ आपको ऑप्शन देता है कि अगर आप चाहें आप दिल्ली आ सकते हैं, दिल्ली में आके पढ़ सकते हैं अंडर StudyIQ's गाइडेंस। यहाँ पे आपके एकोमोडेशन का खर्चा, बाकी खाने का खर्चा, ये सब उठाएगा StudyIQ।
और इंटरव्यू तक ये कोर्स आपका साथ निभाएगा।
और अगेन जो प्राइस यहाँ पर लिखा है ये कभी भी पे मत कर देना और जो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कोर्स दिख रहे हैं, अगर आप ये कोर्स लगाओगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा यूज the code PD10 code PD10 और आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट पॉसिबल।
और अगेन जो प्राइस यहाँ पर लिखा है ये कभी भी पे मत कर देना और जो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कोर्स दिख रहे हैं, अगर आप ये कोर्स लगाओगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा। use the और आपको मिलेगा मैक्सिमम डिस्काउंट पॉसिबल। आप बेसिकली thousand rupees per month pay कर रहे होंगे for this thirty six month long course और आप यूपीएससी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं घर बैठ के या फिर जहां भी आप चाहें।
आप basically thousand rupees per month pay कर रहे होंगे for this 36 month long course और आप यूपीएससी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं घर बैठ के या फिर जहां भी आप चाहें।
If you are thinking long term, अगर आपकी शॉर्ट टर्म थिंकिंग नहीं है, एक लंबा टारगेट लेके आप चल रहे हैं, you can purchase this course by using the code by using the code PD10, so use save money.
So if you are thinking long term, अगर आपकी शॉर्ट टर्म थिंकिंग नहीं है, एक लंबा टारगेट लेके आप चल रहे हैं, you can purchase this course PD10, so use this code and save money and save money.
इसी नोट के साथ इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत।
यह वीडियो।
Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.